जब भी आप बिजनेस इंटेलिजेंस सॉल्यूशंस के ऊपर अपने बिजनेस की कोई भी प्रॉब्लम को हाईलाइट कर रहे होते हैं या उनके की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स को देख रहे होते हैं, तो कुछ ऐसे पॉइंट्स होते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और आप चाहते हैं कि हम उनको हाईलाइट करके दिखाएं अपने dashboard के अंदर या अपनी वेबसाइट के ऊपर। वो कौन से पॉइंट्स हैं और इनको किस तरीके से हाईलाइट किया जाता है। सो, card का लफ्ज़ आपने सुना होगा या स्टिकी नोट्स का सुना होगा। तो स्टिकी नोट क्या होते हैं, किसी भी चीज़ को हाईलाइट करके आप लगा देते हैं, लेकिन एक स्पेसिफिक card होता है। Card क्या होता है, जहां पे आप कोई भी एक इन्फॉर्मेशन को ऐड कर सकते हैं, किसी चीज़ का सम ऐड कर सकते हैं या किसी भी किस्म का की परफॉर्मेंस इंडिकेटर भी वहां पे ऐड कर सकते हैं, बट विदाउट एनी ट्रेंड। तो ये कैसे किया जाता है, Power BI के अंदर ऑप्शंस हैं row card की, row card 1 या मल्टीपल रो कार्ड्स की, तो वो हम देखने वाले हैं इस लेक्चर के अंदर। Let's jump into it. Screen आपके सामने है, यहाँ पे आपके पास row card है। मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे बिल्ड पे क्लिक करूंगा और अगर आप यहाँ पे थोड़ा सा जूम इन करें तो ये मेरे पास दो row card हैं, एक ये वाला card है और सेकंड मेरे पास ये वाला card है, multi-row card. तो मैं सिंगल row card को यहाँ पे ऐड करता हूँ। सिंगल row card को ऐड करने के बाद ये मेरे पास सिंगल row card आ गया। अब इसके ऊपर जैसे मैंने क्लिक किया, मैं डेटा पे भी क्लिक करता हूँ तो मैं टिप में से डे का डेटा मैं यहाँ पे उठाता हूँ। जैसे मैंने कैटेगोरिकल वेरिएबल रखा तो यहाँ पे मुझे उसने बता दिया कि फर्स्ट डे मेरे पास फ्राइडे है। But on the other side मैं इसको नहीं रखना चाहता, मैं यहाँ पे सेक्स का कॉलम रखता हूँ तो वो कहता है फर्स्ट सेक्स फीमेल है। मैं साइज का रखता हूँ तो ये मुझे बताता है कि सम ऑफ साइज यानी कि टोटल टेबल का साइज ये है। That, that doesn't make any I would say kind of visualization. जिस चीज़ की सेंस बनती है that is tip. तो टिप पे अगर आप गौर करें तो हमारे पास सम ऑफ टिप जो है वो 731.58 है, यानी कि अभी तक जितनी भी टिप इकट्ठी हुई है वो इतनी इकट्ठी हुई है। और अगर हम टोटल बिल देखें तो हमारे पास टोटल बिल जो है, अगर मैं टिप को निकालूं, टोटल बिल को ऐड करूं, that is 4.83 के, ठीक है। सो इतना सम ऑफ टोटल बिल है। So what we can do, we can actually add tip या अपना टोटल बिल। और अगर मैं टिप ऐड करना चाहूँ और मैं इसकी सिर्फ एवरेज ऐड करना चाहूँ तो ऑन एन एवरेज तीन डॉलर टिप हमें मिलती है। So this is one of the card information which you can add. On the other side on an average अगर आप चाहते हैं कि हमारे पास टोटल कितनी अमाउंट होगी है टिप्स की, तो you can actually see that. तो ये एक इन्फॉर्मेशन है जो कस्टमर्स के dashboard के तौर पे हम यूज़ कर सकते हैं या होटल के अंदर या रेस्टोरेंट के अंदर, कि यहाँ पे लोग देखें और लोग बताएं कि जनाबे वाला अभी तक हमारी टिप इतनी हो चुकी है। सो हर महीने आप टिप को कैलकुलेट कर सकते हैं लाइक दिस, और ये card आपको बता देता है। सेकंड एक और इसी तरीके की चीज़ है जो है multi-row card, मैं उसको ऐड करता हूँ और यहाँ पे आप देखिएगा कि मैं यहाँ पे जितने फील्ड्स ऐड करता जाऊँगा उतनी मेरे पास डिफरेंट किस्म की जो रो कार्ड्स है वो आते जाएंगे। सबसे पहले मैंने टोटल बिल को ऐड किया तो ये मेरे पास सम ऑफ टोटल बिल आ गया। मैं टिप को भी ऐड कर देता हूँ तो ये मेरे पास टिप आ गई। अब आप देख रहे हैं कि हमारे पास सम ऑफ टोटल बिल और टिप कुछ इस तरीके से आ रहा है, यानी कि हमारे पास दोनों row card आ रहे हैं। सम ऑफ टिप था हमारे पास पहले में, लेकिन यहाँ पे मल्टीपल रोज आ गए। अब यही नहीं, ज़रा देखिएगा इसका और भी मज़ा। अब मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे डे वाइज देखूँ, मैं डे को क्लिक करता हूँ and now you will see कि हर एक डे की Saturday, Sunday, Thursday and Friday उनकी सम ऑफ टोटल बिल भी हमारे पास आ गया और सम ऑफ टिप भी आ गया, which gives us an idea कि किस दिन सबसे ज़्यादा बिल बनता है। अगर हम यहाँ पे देखें सैटरडे को हमारे 1700, 1600, 1000 और 325, तो ऊपर से नीचे हमारे पास सम ऑफ बिल जो है वो कम हो रहा है, यानी कि सैटरडे से फ्राइडे तक। और यहाँ पे अगर आप सम ऑफ टिप देखें तो 260 यहाँ पे, दो सौ सैंतालीस, एक सौ इकहत्तर, इक्यावन। So you can have an idea कि यहाँ पे हमारे पास जो सैटरडे से फ्राइडे तक जितनी भी टिप होती है और बिल होता है वो उसकी पूरी रेशो हमारे पास यहाँ पे मौजूद है। तो multi-row card का ये फ़ायदा है। इसमें अगर आप चाहें तो आप ऐड कर सकते हैं कि स्मोकर ज़्यादा बिल पे करते हैं या टिप पे करते हैं या नॉन स्मोकर। तो जैसे मैंने उसको ऐड किया, अब आप देखें कि आपके पास स्मोकर का कॉलम भी आ गया, नॉन स्मोकर का भी आ गया, और row card आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन दे रहा है कि जो स्मोकिंग एरिया के अंदर लोग बैठते हैं वो ज़्यादा टिप देते हैं कि दूसरे। तो यहाँ पे अगर आप गौर करें तो इस तरीके से स्मोकर जो नहीं है और डे संडे है, सम ऑफ द टिप उनकी ये थी। तो ऊपर से नीचे आप देखेंगे कि ये भी कम होती जाएगी and you will see a trend between these values, ठीक है। अब ज़ाहिर बात है स्मोकर जो है इसको अगर हम निकाल के यहाँ पे देखेंगे फीमेल ज़्यादा देती हैं टिप या मेल देते हैं, so we can do that. और ये बिल भी आ गया उनका और टिप भी आ गए, and this is how you can divide different things between male and female. लेकिन ज़्यादा इसको कॉम्प्लिकेट बनाने के बजाय something like this will make sense, ठीक है। तो ये हमारे पास की परफॉर्मेंस इंडिकेटर की बेस पे, या आप कह सकते हैं कि एक row card की बेस पे चल जाएगा। अब मैं इसी का एक और काम करता हूँ, मैं एक और row card ऐड करता हूँ और यहाँ पे मैं डिफरेंट किस्म के इंडिकेटर ऐड कर लेता हूँ। So it's up to me totally. अब यहाँ पे अगर आप और करें, मैं डेटा ऐड करता हूँ जनाब, टोटल बिल, टिप, और यहाँ पे सेक्स को ऐड कर देता हूँ। So this is how male और फीमेल का मेरे पास डेटा आ गया, ठीक है। अब चलते हैं आगे, एक और मैं यहाँ पे ऐड करता हूँ, मैं इसको कॉपी पर करके पेस्ट कर देता हूँ, if I can do that यहाँ पे। तो ये मैंने इसी को कॉपी करके पेस्ट कर दिया और बजाय इसके सेक्स के मैं नॉन स्मोकर और स्मोकर को कर देता हूँ। So this is how you can see कि स्मोकर एंड नॉन स्मोकर आपके पास किस तरीके से ऐड होते हैं, ठीक है। So this is how you can actually see that. लेकिन ज़ाहिर बात है इसमें अभी हमें नो और येस का नहीं पता कि क्या है, तो we have to add the gender या स्मोकर एज अ टाइटल। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, फॉर्मेट पे क्लिक करेंगे, समथिंग लाइक दिस, और मोर ऑप्शन पे चले जाएंगे, बल्कि बजाय इसके वहाँ पे टाइटल की ऑप्शन आ रही थी, टाइटल पे क्लिक कर दें। तो यहाँ पे भी आप क्लिक करने के बाद टाइटल पे क्लिक कर दें। So this is how you can create different kind of row cards. तो ये row cards मेरे पास आ गए and I would suggest to add here gender, और इसको मैं कंट्रोल बी करके या यहाँ पे क्लिक करके बोल्ड कर देता हूँ, और यहाँ पे मैं कह देता हूँ स्मोकर बोल्ड, यहाँ से मैं बोल्ड कर देता हूँ। फॉर्मेट को मैं यहाँ पे इस तरीके से ले आता हूँ and now you will see कि हमारे पास कुछ इस तरीके से लें जनाब, तो ये हमारे पास इस तरीके से पूरे का पूरा एक, अ, कॉलम बन चुका है और हमारे पास dashboard के अंदर डिफरेंट की, अ, परफॉर्मेंस पैरामीटर्स आ चुके हैं। And this is how you can actually play with the things. मैं यहाँ पे इसको भी डुप्लीकेट करता हूँ, कंट्रोल सी वी, और मैं यहाँ पे सम ऑफ टिप के बजाय टोटल बिल को ऐड करता हूँ। So this is how you can actually see the total amount और राइट साइड पे उनकी डिवीजन देख सकते हैं। ठीक है जी, समथिंग लाइक दिस। सो ये आपकी टोटल बिल है, ऊपर टिप, इसको मैं नीचे कर देता हूँ क्योंकि टिप जो है बिल के बाद आनी चाहिए। एंड हियर यू गो। अब आप क्या कर सकते हैं, इसको मल्टीपल तरीकों से आप चेंज भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे क्लिक किया हुआ है, सो सम ऑफ टोटल बिल है and this is how it goes. Filters आपके पास हैं, बिल्ड भी आपके पास है। मैं फॉर्मेट पे क्लिक करता हूँ and you can change size and style, padding, call out, category label, so on and so forth. मैं यहाँ पे इसको बोल्ड कर देता हूँ तो नीचे से कैटेगरी लेबल बोल्ड हो जाएगा। कॉल आउट वैल्यूज़ जो है वो मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ। यहाँ पे इसको मैंने ब्लैक में रखा हुआ है, मैं इसको ब्लू में भी कर सकता हूँ, तो ये वैल्यू मेरे पास इस तरीके से ब्लू, पर्पल, हर किस्म के कलर के अंदर आ जाएगी। And this is how you can actually play with the tip and bill. समझ आ गई जनाब? तो इस तरीके से आपका dashboard और भी आसान से, आसानी से ज़बरदस्त बन जाएगा अगर आप रो कार्ड्स को ऐड कर लेते हैं। अगर आपको ये एक टिप पसंद आई है और आपके dashboard को और भी अच्छा, सुंदर, खूबसूरत बनाने में हेल्प आउट करती है तो please like this lecture, share with others and subscribe our channel. Follow us for more. See you in the next one.